दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और देखिए मैंने आप सभी के सामने इस जगह Bank Nifty का चार्ट ओपन किया है। Bank Nifty के चार्ट पे देखिए मंडे के दिन किस तरीके से ओपनिंग आपको देखने को मिल सकती है, कहां पे बाइंग या कहां पे सेलिंग करना चाहिए, उसके पीछे का क्या लॉजिक होने वाला है उसके बारे में भी हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि जो कॉल हमने आपको Telegram चैनल पर दिया था उसका लॉजिक क्या था। देखिए जो कॉल हमने अपने Telegram चैनल पे आपको पब्लिश किया था उसका क्या लॉजिक था वो मैं आपको समझा देता हूँ। फिर मैं आपको समझाऊंगा कि मार्केट में किस लेवल पे आपको बाइंग करना चाहिए जिसमें काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बन सकता है, और लास्ट में मैं आपको काफ़ी स्पेशल एक कॉल दूंगा तो उसको बिल्कुल देखते रहिए। देखिए हमने बात किया था मार्केट के अंदर है कि मार्केट अगर नीचे की साइड आपको मिलता है, जो कि मैंने आपको लेवल बताया था इस जगह बत्तीस हज़ार तीन सौ का लेवल मैंने आपको बताया था कि इस लेवल पे अगर मार्केट मिलता है तो इस लेवल पे हम बिल्कुल देखिए अपने लो पे, मैंने आपसे क्या बोला है कि अपने लो पे हम इस जगह सीई बाइंग करके चल सकते हैं, ठीक है। और मार्केट में आपने देखा है कि अपने लो से मार्केट में कितनी बढ़िया तेज़ी आपको देखने को मिली। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि मार्केट में अगर आप देखो तो देखिए एक तो इसके अंदर गैप है कि मार्केट अपने गैप को फिल करने के लिए ऊपर जाएगा, प्लस होता क्या है कि मार्केट इतना बड़ा एक कैंडल बनाता है ना, ये एक कैंडल बनाता है, देखिए ये वाला, इस इस कैंडल के बारे में मैं बात कर रहा हूँ, जो कि आपका रेड कैंडल बना था। कौन सा रेड कैंडल बना था? ये वाला, ये आपका एक रेड कैंडल बना था। तो इतना बड़ा जब कैंडल बनता है तो उसके बाद एक छोटा सा एक कैंडल आपका ग्रीन भी बनता है, लेकिन उसमें कंडीशन होता है कि जो आपका लो है, जो पूरा जो लो है उस लो के नीचे नहीं जाना चाहिए। और उसके बाद ही आपने देखा कि जो आपका कैंडल बना था वहाँ से देखिए आपको एक लो से देखिए एक अच्छा बाउंस बैक आपको देखने को मिला, जो कि कहीं ना कहीं देखिए चार सौ पॉइंटों का बाउंस बैक आपको देखने को मिला था नीचे के लेवल से, क्योंकि इसने जो हाई मारा था वो इस जगह मैं लिखना चाहूँगा बत्तीस हज़ार आठ सौ रुपये के समथिंग का हाई मारा था, यानी नीचे के लेवल से काफ़ी अच्छी रिकवरी इसमें देखने को मिली। लेकिन अब सवाल आता है कि आगे कैसे काम करना चाहिए, सो उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। बाकी मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज का लाइक का टारगेट है दो हज़ार लाइकों का, तो मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोग इसको पूरा करोगे। मैं तो बस इतना सा चाहता हूं कि आप सभी लोग सीखना चालू करो और समझना चालू करो। देखिए मैं इस जगह मैंने आपको एक कॉल दिया था, कॉल में आपको बता देता हूँ, यहाँ पे बत्तीस हज़ार छः सौ का कॉल दिया था मैंने। और देखिए ये पैटर्न था आपके अंदर, देखिए यहाँ पे मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ जिससे आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आए। मार्केट ने इस लेवल पे पूरा सेलिंग दिया मार्केट, ठीक है, फिर उसके बाद एक रिकवर दिया, लेकिन इस रिकवर पे हमने बाइंग नहीं किया। हमने क्या किया कि इसमें एक पैटर्न बनना था। देखिए यहाँ पे अगर आप देखो एक पैटर्न बनना था जो कि नीचे की साइड जो सपोर्ट ले रहा था। इस जगह देखोगे तो यहाँ पे भी देखिए पैटर्न बना है, ठीक है। और ये आपका वही प्राइस है जो मैंने आपको बताया था, नीचे की साइड बत्तीस हज़ार तीन सौ का प्राइस है।
जैसे ही इसने देखिए इस लेवल को पार किया, इस लेवल को देखिए मार्केट ने पार किया, एक बढ़िया तेज़ी देखने को मिली, जो कि क्योंकि देखिए ऊपर की साइड आपका इस जगह बत्तीस हज़ार आठ सौ के लेवल तक देखे गया, यानी नीचे के लेवल से आपको 500 पॉइंटों का इस जगह प्रॉफिट देखने को मिला। चार्ट भी मैंने फिर से मैंने आपको सेंड किया था, देखिए मैं चार्ट आपको दिखाना चाहूँगा, जो पूरा चार्ट देखिए मैंने सेंड किया था, बिल्कुल देखिए वही तरीके से देखिए तेज़ी आपको दिखाई दे रही है। और इसमें हमको जो फुल टारगेट हमारे जो अचीव हुए थे वो इस जगह छः सौ बीस रुपये के टारगेट अचीव हुए थे। काफ़ी लोगों ने ग्यारह हज़ार, दो हज़ार, एक हज़ार, अठारह हज़ार, देखिए यहाँ पे काफ़ी हैवी प्रॉफिट तक बनाया, जो अपने आप में काफ़ी कमाल है। तो ऐसे ही ट्रेडिंग कीजिए, लेवल टू लेवल वाला मार्केट है। अब चलिए बात करते हैं आगे कैसे काम करना चाहिए। इसमें अपन समझते हैं कि पहले कॉल को अपन किस तरीके से इसमें बाइंग कर सकते हैं। तो देखिए जो मैंने टाइम फ्रेम इस जगह ओपन किया है, जो टाइम फ्रेम आपको फाइव मिनट का चार्ट आपको देखने को मिलेगा। इसमें देखिए मैं दो इस जगह ट्रेंड लाइन लगाना चाहूँगा, जो कि देखिए इस लेवल पे आपको दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, इस लेवल पे आपको दिखाई दे रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए हम इसमें क्या करने वाले हैं, आपको ये समझना है कि मार्केट अगर आप देखोगे तो ऊपर का जो लेवल है ना, देखिए यहाँ पे आपको जो लेवल दिखाई देगा, जो एक आपका क्या लेवल था, रजिस्टेंस का लेवल था, और प्लस इस जगह भी अगर आप देखो तो दो बार इसने इसी लेवल पे देखिए रजिस्टेंस लिया है, ठीक है, जो कि आपका निकल के आता है इस जगह बत्तीस हज़ार नौ सौ रुपये का, बत्तीस हज़ार नौ सौ रुपये का जो रजिस्टेंस है। अगर मार्केट इसके ऊपर देखिए कैंडल क्लोज कर देता है, यानी आपका इसके ऊपर ओपनिंग नीचे हुआ लेकिन इसके ऊपर क्लोजिंग दे देता है, प्लस में क्लोजिंग दे देता है, तो हम इसमें क्या बाइंग कर सकते हैं, बिल्कुल सही, हम इसमें सीई बाइंग करके चल सकते हैं, ठीक है। क्यों बाइंग करके चल सकते हैं, क्योंकि देखिए एक तो मार्केट अपने लो से क्या दिखा रहा है, इस जगह तेजी दिखा रहा है, ठीक है। तो हम कोशिश करेंगे कि अगर जो अपने इस जगह देखिए, इस जगह देखिए जो मैंने आपको बताया इस जगह बत्तीस हज़ार नौ सौ के ऊपर निकलता है तो हम इस जगह सीई बाइंग करके चल सकते हैं। फिर हमारा देखिए टारगेट क्या होगा, तो पहले टारगेट की हम बात कर लेते हैं। इस जगह पहला टारगेट जो हमको देखने को मिलेगा वो बिल्कुल सही साइकोलॉजी टारगेट है हमारा, बिल्कुल सौ पॉइंटों पे, जो कि तैंतीस हज़ार का है। दूसरा टारगेट जो हमको देखने को मिलेगा वो दूसरा टारगेट देखिए इस जगह तैंतीस हज़ार एक सौ पचास रुपये का देखने को मिलेगा। और लास्ट टारगेट की बात करें तो यहाँ पे देखिए तैंतीस हज़ार दो सौ पचास रुपये का देखने को मिलेगा। यानी इन तीन टारगेट के लिए हम मार्केट में काम करते हैं, अगर मार्केट इसके ऊपर निकलता है तो, ठीक है। मैं फिर से एक बार आपको समझा देता हूँ जिससे आपको काफ़ी आसानी हो। ये हमारा क्या है, रजिस्टेंस है, ठीक है। अपने रजिस्टेंस को मार्केट पार करेगा इस जगह देखिए बत्तीस हज़ार नौ सौ पे, तो हम इस जगह सीई बाइंग करेंगे। क्लोजिंग आपका ऊपर की साइड प्लस में देना चाहिए। टारगेट हमारा इस जगह देखिए पहला, दूसरा और तीसरा आपको देखने को मिलेगा। तो देखिए अब मैंने आप सभी के सामने एक जगह ऑप्शन चेन ओपन किया है, जो कि आपको देखने को मिलेगा तेईस जून का ऑप्शन चेन है, यानी नया ऑप्शन चेन है और आप सभी को काफ़ी पसंद आ रहा है ये वाला। देखिए जो चीज़ें मैं आपको समझा देता हूँ, सबसे पहले देखिए ओआई की बात कर लेते हैं। ओआई आपको इस जगह देखने को मिलेगा कि ओआई का डेटा अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा साढ़े सात लाख रुपए के समथिंग का, देखिए साढ़े सात।
लाख का ओआई देखिए आपको इस जगह देखने को मिल जाता है, ठीक है, इस जगह आपको दिखाई दे रहा है। उसी जगह अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखिए साढ़े पाँच लाख के समथिंग का आपको इस जगह पुट में देखने को मिल जाता है, यानी कॉल का और पुट का आपको इस जगह ओआई देखने को मिल जाता है। अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा इस जगह देखिए कॉल के अंदर है, यानी देखिए मार्केट ने बाउंस बैक दिया, लेकिन बाउंस बैक देने के बाद भी देखिए अभी इसमें क्या हो रहा है कि हाँ भाई मार्केट नीचे आ रहा है, मैंने इस जगह कॉल बाइंग किया, ठीक है, मार्केट फिर ऊपर गया, फिर मार्केट नीचे आया तो फिर मैंने कॉल बाइंग किया, मार्केट फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया तो मैंने इस जगह कॉल बाइंग किया। अभी ये वाला सिस्टम यहाँ पे चलता हुआ दिखाई दे रहा है कि काफ़ी दिनों बाद अगर आप देखोगे तो काफ़ी दिनों बाद देखिए यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि जो आपका कॉल का डेटा है उसमें आपको प्रॉफिट दिखाई दे रहा है। मैंने देखिए क्या बोला, प्रॉफिट दिखाई दे रहा है। और जो पुट का डेटा है उसमें क्या दिखाई दे रहा है, लॉस दिखाई दे रहा है। ये काफ़ी दिनों बाद है, बिल्कुल सीरियस। और यहाँ पे देखिए एक ही चीज़ मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँगा कि जो अभी हमने बात किया था बत्तीस हज़ार नौ सौ का डेटा, बत्तीस हज़ार नौ सौ, तैंतीस हज़ार, ये डेटा जो आपको है इसके आसपास रजिस्टेंस है। मार्केट में जो आपको न्यू तेजी देखने को मिलेगा ना, नया तेजी जो आपको देखने को मिलेगा जो इसके ऊपर देखने को मिलेगा। देखिए मार्केट देखिए किस तरीके से आपका जंप करेगा। मान लीजिए ये आपका तैंतीस हज़ार वाला लेवल है, मार्केट इस जगह ओपन हुआ, थोड़ा समय बिताया, समय बिताया, समय बिताया और फिर इसके ऊपर निकल गया, ठीक है। यानी जो आपका ये वाला लेवल था तैंतीस हज़ार वाला, इसके ऊपर निकल गए, तो इसमें आपका जितने भी लोग इस जगह अभी लॉस कर रहे थे वो कहीं ना कहीं इस जगह बाइंग करने के लिए तैयार हो जाएंगे। और जैसे ही बाइंग करेंगे तो इसमें आपको ऊपर की साइड 200 से लेके आपको 300 पॉइंटों की तेजी देखने को मिलेगी। लेकिन कब देखने को मिलेगी, जब तैंतीस हज़ार को पार कर जाएगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं नीचे की साइड। देखिए नीचे तो हम एक ही सपोर्ट अभी भी मानेंगे, जो कि अभी भी हमको इस जगह देखिए इस जगह बत्तीस हज़ार तीन सौ का जो हमारा देखिए लो था ना, जिस पे मार्केट आपका काफ़ी तेज़ी से ऊपर की साइड गया था, उसी को हम सपोर्ट मानेंगे। अगर ये सपोर्ट पे मिलता है तो हम बाइंग करके भी चल सकते हैं। चलिए बात करते हैं कि अगर मार्केट में हमको गिरावट देखने को मिला तो हम किस तरीके से बाइंग करके चल सकते हैं। तो गिरावट के लिए तो देखिए मैं एक ही लेवल आपको इस जगह बताना चाहूँगा, जो कि हमारा जो लो है। देखिए हमने जो लो के बारे में बात किया था नीचे की साइड, जो कि हमको देखने को मिला था बत्तीस हज़ार तीन सौ पे, हम इस लेवल पे बाइंग करके चल सकते हैं। क्यों चल सकते हैं, चलिए मैं इसके पीछे का डेटा, बैक डेटा मैं आपको दिखाता हूँ। ये हमारा पहले का डेटा है, ठीक है। यहाँ पे भी आपने देखा होगा कि मार्केट देखिए यहाँ पे क्या किया था, मार्केट में आपको एक बढ़िया तेजी देखने को मिली, फिर उसके बाद मार्केट नीचे आया और इसी लेवल से अगर आप देखो तो एक बढ़िया बाउंस बैक। इससे पहले भी देखिए मार्केट में इसी तरीके के पैटर्न आपको देखने को मिले थे कि मार्केट में एक बढ़िया तेजी आपको देखने को मिली, इस लेवल पर मार्केट तेजी हुआ, फिर लेवल देखने को मिली, फिर तेजी आपको देखने को मिली। तो बिल्कुल मार्केट में देखिए इस तरीके से आपको यहाँ पे भी देखने को मिलेगा। अगर मार्केट नीचे की साइड आता है, आपको इस लेवल पे मिलता है, इस लेवल पे आपको नीचे की साइड आपका मार्केट आ जाता है, इस लेवल पे आपका ओपन हुआ, ठीक है, जो आपका ओपनिंग आपको इस लेवल पे देखने को मिला, जो कि बत्तीस हज़ार तीन सौ पे, ठीक है, बत्तीस हज़ार तीन सौ पे देखने को मिला। हम इस लेवल पे सीई बाइंग करने के लिए तैयार हैं। क्यों तैयार हैं? क्योंकि जितना जो प्रॉफिट हुआ है ना वो प्रॉफिट को कम करेगा और प्रॉफिट को कम करने के बाद फिर ऊपर की साइड ले जाएगा, जैसे कि हमको इस जगह देखने को मिला था। और इसी लॉजिक से देखिए मैंने आपको कॉल दिया था, कितने पर दिया था मैंने कॉल आपको 375 पर दिया था और 620 तक जो ऊपर गया था। तो रिस्क हमारा कम था, रिवॉर्ड हमारा ज़्यादा था। मार्केट नीचे मिलता है तो हम इस जगह सीई बाइंग करके चल सकते हैं, ठीक है। कंडीशन हमारा एक ही है कि ओपनिंग इस जगह देना चाहिए लेकिन क्लोजिंग इसके नीचे नहीं देना चाहिए, यानी मार्केट आपका बत्तीस हज़ार तीन सौ के नीचे नहीं जाना चाहिए, ठीक है। तो हम इसमें क्या कर सकते हैं, सीई बाइंग कर सकते हैं। फिर हमारा टारगेट क्या होगा, तो पहला टारगेट हमारा जो होगा, दूसरा टारगेट हमारा इस वाले पर होगा और लास्ट टारगेट हमारा इस वाले पॉइंट पर होगा, ठीक है। तो टारगेट चलिए अपन बात कर लेते हैं टारगेट की। तो टारगेट हमारा देखिए पहला टारगेट तो जो हमको देखने को मिलेगा वो इस जगह बत्तीस हज़ार चार सौ पैंतीस का देखने को मिलेगा, ये हमारा पहला टारगेट होगा। दूसरे टारगेट की बात करें तो यहाँ पे दूसरा टारगेट जो आपको देखने को मिलेगा वो बत्तीस हज़ार पाँच सौ दस का देखने को मिलेगा, ये हमारा दूसरा टारगेट है। और लास्ट टारगेट की अगर हम बात करें तो लास्ट टारगेट हमको बत्तीस हज़ार छः सौ तीस रुपये का हमको देखने को मिलेगा, ये हमारा तीसरा टारगेट है, यानी फर्स्ट सेकंड थर्ड जो आपको देखने को मिलेगा। कंडीशन आपका छोटा सा है, मार्केट नीचे मिल जाता है, देखिए सब कुछ हो सकता है, ऐसा नहीं नहीं हो सकता है। मार्केट में गिरावट आई, आपको गिरावट के साथ मार्केट नीचे की साइड मिल गया तो आपको पता होना चाहिए कि भाई मार्केट नीचे की साइड मिला है तो मुझे क्या करना है। अगर आप सही समय पर सही चीज़ बाइंग करने के लिए तैयार हो तो पैसा बनने के लिए तैयार है। आपको देखिए पैटर्न भी बना के इस जगह दिखाई देता हूँ। मान लीजिए जे आपका इस जगह बत्तीस बत्तीस हज़ार तीन सौ का जो लेवल है आपका, ठीक है। मार्केट आपका नीचे की साइड ओपन हुआ, इस जगह कंसोलिडेट कर रहा है, जैसे इसको फिर ऊपर की साइड पार कर देगा तो हम बाइंग करने के बिल्कुल तैयार रहेंगे। चलिए बात करते हैं कि मार्केट में अगर तेज़ी के साथ ओपनिंग आपको देखने को मिल जाती है तो किस तरीके से काम करना चाहिए। तो इसमें हम क्या करेंगे, इस जगह देखिए मैंने आपके लिए जो टाइम फ्रेम ओपन किया है, ये आपका देखिए वन आवर्स का टाइम फ्रेम आपको दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे देखिए एक चीज़ मैं आपको काफ़ी सिंपल तरीके से ये आपको बताना चाहूँगा। मार्केट आपका इस लेवल को ये हमारा क्या था, ये एक समय पे ये हमारा क्या था, सपोर्ट था, ठीक है। इसको मैं थोड़ा डार्क कर देता हूँ। ये हमारे एक समय पे सपोर्ट था और ये अब हमारा क्या हो चुका है, ये हमारा रेजिस्टेंट हो चुका है। देखिए इस जगह इसने सपोर्ट लिया था, फिर इसने इस जगह सपोर्ट लिया था और फिर यहाँ पे अगर आप देखो इस जगह भी सपोर्ट लिया था, इस जगह भी सपोर्ट लिया था, ठीक है। तो अब इसने क्या किया है कि जो हमारा इस जगह तैंतीस हज़ार दो सौ वाला जो लेवल हमको दिखाई दे रहा है, ये एक बड़ा रेजिस्टेंट का लेवल है, बड़ा रेजिस्टेंट का लेवल ये हमको दिखाई दे रहा है। अगर मार्केट आपका गैप के साथ ऊपर की साइड ओपन हो जाता है, ऊपर की साइड आपका गैप के साथ ओपन हो जाता है, यानी ओपनिंग ऊपर हो चुकी है आपकी, ठीक है। तो इस जगह आपको बिल्कुल भी देखिए मैं बिल्कुल भी इस जगह बोलना चाहूँगा कि मेरा जो ऊपर का लेवल है वो पीई बाइंग करने का रहेगा, ना कि मैं ऊपर के लेवल पर सीई बाइंग करूँगा। अगर मैं इसको परसेंटेज देना चाहूँ ना तो 90% मैं इस जगह ऊपर की साइड सीई पीई बाइंग करूँगा और 10% ही मैं इस जगह सीई बाइंग करूँगा, ठीक है। वो कैंडल के ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन इस जगह अगर मार्केट हमको मिलता है जो कि हमारा देखिए इस जगह तैंतीस हज़ार दो सौ पे, तो इस जगह मैं कहीं ना कहीं देखिए सी ई पी ई के साथ ही जाना चाहूँगा, ठीक है। ये मैंने आपको बताया। अब देखिए इसमें हमको काम कैसे करना है। मान लीजिए आपका तैंतीस हज़ार, इस जगह तैंतीस हज़ार दो सौ वाला लेवल है, ठीक है। मार्केट इस जगह ओपन हुआ आपका, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा कंसोलेट किया, कंसोलेट करने के बाद फिर नीचे एक डिप दिया इसने, तो हम इस जगह पीई की पोजीशन बना सकते हैं, ठीक है, जो कि हम तैंतीस हज़ार दो सौ पे बनाएंगे, ठीक है। और इस जगह फिर हमारा टारगेट क्या होगा, तो टारगेट के बारे में बात कर लेते हैं। तो पहला टारगेट जो हमको देखने को मिलेगा वो हमारा बड़ा टारगेट होगा, जो कि मैं इस जगह बताना चाहूँगा तैंतीस हज़ार पचास का हमको पहला टारगेट देखने को मिलेगा। दूसरा टारगेट फिर हम बत्तीस हज़ार वाली लाइन में इस जगह एंटर करेंगे, जो कि हमको बत्तीस हज़ार नौ सौ का देखने को मिलेगा। और लास्ट टारगेट हमको बत्तीस हज़ार सात सौ का देखने को मिलेगा। यानी हम इन टारगेट के लिए मार्केट में काम कर सकते हैं अगर मार्केट ऊपर की साइड मिलता है तो। आप, आप, आप बिल्कुल याद कीजिए ना कि आज भी देखिए मार्केट ने क्या किया, नीचे की साइड ओपन किया, यानी इस जगह लोगों को पीई बाइंग कराया। क्या बाइंग कराया? पीई बाइंग कराया और फिर ऊपर की साइड ले गया। ऐसे ही वो क्या करेगा कि ऊपर की साइड ओपनिंग देगा और फिर ऊपर से नीचे लेके आएगा, ठीक है। तो जैसे मार्केट काम करता है ना, आपको उससे उल्टी दिशा में काम करना है। बाकी इस लेवल पे हम बाइंग कर सकते हैं, पहला, दूसरा और तीसरा टारगेट आपको देखने को मिल जाता है। अब चलिए बात कर लेते हैं कि बड़ी तेजी या बड़ी मंदी आपको किस लेवल से देखने को मिलेगी। तो इस जगह मैं आपको बताना चाहूँगा कि बड़ी तेजी आपको जब भी देखने को मिलेगी जब मार्केट देखिए नीचे की साइड इस लेवल को क्रॉस करता है, जो कि बत्तीस हज़ार तीन सौ का लेवल है। अगर मार्केट इसके नीचे जाता है जब भी आपको बड़ी मंदी देखने को मिलेगी, यानी मार्केट अपने लो के नीचे जाता है जब भी मार्केट में एक मंदी देखने को मिलेगी। बड़ी तेजी हमको जब देखने को मिलेगी जब मार्केट आपका इस जगह तैंतीस हज़ार दो सौ के ऊपर जाता है, यानी अपने हाई के ऊपर जाता है, जब भी हमको मार्केट में एक बड़ी तेजी देखने को मिलेगी। बाकी जो लेवल है, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आज का लाइक का एम है पंद्रह सौ लाइकों का, तो इसको बिल्कुल पूरा कीजिए, ज़्यादा भी आप कर सकते हो। जय हिंद, वंदे मातरम।